हेलो फ्रेंड, मैं Akash, welcome to plant Caregiver. अगर आप नए साल पर घूमने की सोच रहे हैं, पार्क, दोस्तों, रिश्तेदारों के घर जाने की सोच रहे हैं, तो ऐसे बहुत से प्लांट हैं जिनकी कटिंग या फिर सीड आप वहां से हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। इस पर मैंने काफ़ी सारे वीडियोस बनाए हैं, उनका लिंक मैं शेयर कर दूंगा, वो भी आप देख सकते हैं। तो इस लिस्ट में जो पहला प्लांट है वो है ये स्नेक प्लांट। देख सकते हैं छोटी सी मैंने कटिंग कुछ दिन पहले लगाया था, इसमें रूट बनना स्टार्ट हो चुका है। कुछ ही दिनों में इनमें नए काफ़ी सारे बेबी प्लांट आएंगे। तो ये कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। ये प्लांट आपको कहीं पर दिखे तो आप उसकी कटिंग लेकर आ सकते हैं। इसके अलावा देख सकते हैं इसमें बेबी प्लांट भी आ चुका है। बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाता है। पहले रूट आते हैं, फिर छोटे-छोटे कई सारे बेबी प्लांट आते हैं। अगर आप इस तरह की एक पत्ती भी कंटेनर में ग्रो कर लेंगे तो कुछ ही महीनों में पूरा कंटेनर आपका एक ही पत्ती से भर जाएगा। ये इतना fast and easy growing plant होता है। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये केवड़ा। ये प्लांट अक्सर आपको पार्क वगैरह में बॉर्डर के रूप में दिख जाता होगा। तो कहीं पर आपको दिखे तो आप वहाँ से एक बेबी प्लांट हार्वेस्ट करके ला सकते हैं कि रूट से कई सारे बेबी प्लांट बनते रहते हैं। इस प्लांट को अगर आप लेकर आएँ तो हैंगिंग बास्केट में ही ग्रो करें। हैंगिंग बास्केट में ये ज़्यादा सुंदर लगता है गमले की तुलना में। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये कैक्टस। इसका नाम तो फ़िलहाल मुझे याद नहीं आ रहा है। इसकी, इसे भी मैंने कटिंग से ही ग्रो किया था और इसकी छोटी सी कटिंग मैं पार्क से लेकर आया था। पार्क के बाहर ये लगा हुआ था। इस तरह के जो प्लांट होते हैं उन्हें बकरी या फिर गाय वगैरह नहीं खाती है, इसलिए ये प्लांट लगाए जाते हैं। देख सकते हैं छोटे से पेंट बॉक्स में मैंने इसे ग्रो किया है और काफ़ी सारी कटिंग भी मैंने इसकी ग्रो की है। बहुत ही ईजिली ये कटिंग से ग्रो हो जाता है। काफ़ी सारे वीडियोस में भी मैंने दिखाया है। तो इस तरह की आप छोटी सी कटिंग वहाँ से हार्वेस्ट करके ला सकते हैं और छोटे पॉट में ग्रो करेंगे या फिर सेरेमिक पॉट में ग्रो करेंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगा। और काफ़ी लोग इसे नर्सरी से परचेज़ करके भी लाते हैं। ये भी काफ़ी महंगा मिलता है, कम से कम ये पचास रुपये में मिलता है अगर आप इसे नर्सरी से परचेज़ करेंगे। देख सकते हैं कुछ दिन पहले मैंने कटिंग ग्रो किया था और इसमें रूट आने लगी हैं, तो बहुत ही ईजिली ये कटिंग से ग्रो हो जाता है। ओवर वाटरिंग से ही गलता है, नहीं तो ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। देख सकते हैं ये घास है, काफ़ी सारे कंटेनर में ये निकल आया था, मैंने हटाया भी था, ये बच गया होगा तो इसमें ब्लूमिंग स्टार्ट हो गया है। इसलिए इसमें जो अगला प्लांट है वो है ये एस्पेरेगस फर्न। ये प्लांट आपको कहीं पर दिखे तो आप इसकी सीड हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। सीड से भी ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। वैसे तो ये डिवाइड भी होता है, डिवाइड के ज़रिए भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं, लेकिन इसमें इस तरह के सीड बनते हैं सीड भी हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। ये फ़िलहाल अभी बाहर से कच्चा लग रहा है, लेकिन लेकिन अंदर से ये तैयार हो चुका है ग्रो करने के लिए। तो इस तरह के सीड आप हार्वेस्ट करके ला सकते हैं, लेकिन सीड लेकर आएँ तो अच्छी वेल ड्रेन सॉइल में ग्रो करें, सैंडी सॉइल में ग्रो करें तो ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाएगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये कैक्टस। इसमें इस तरह के छोटे छोटे बेबी प्लांट आते हैं। तो ये प्लांट आपको कहीं पर दिखे तो आप इसके बेबी प्लांट हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। देख सकते हैं कुछ ही दिन पहले मैंने इसके इस तरह के छोटे छोटे बेबी प्लांट हार्वेस्ट किए थे और हार्वेस्ट करने के बाद ही इसमें और बेबी प्लांट आने लगे हैं। देख सकते हैं काफ़ी सारे छोटे छोटे प्लांट आ चुके हैं। तो ये एक प्लांट भी अगर आपके गार्डन में हो जाता है तो एक से काफ़ी सारे हो जाते हैं। इसे भी आप सैंडी सॉइल में ही ग्रो करें। ओवर वाटरिंग से ये कैक्टस गल जाते हैं। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये डेफिनबेकिया। ये प्लांट भी अगर आपको कहीं पर मिले तो आप इसकी कटिंग लेकर आ सकते हैं। नहीं तो इसमें छोटे छोटे बेबी प्लांट भी रूट से निकलते रहते हैं जब प्लांट काफ़ी पुराना हो जाता है। और देख सकते हैं छोटे से मैंने कंटेनर में ग्रो किया है, जो पाँच से छः इंच का जो कंटेनर आता है उसमें ग्रो किया है। काफ़ी सालों से ये इसमें लगा हुआ है, कम से कम तीन साल इसके होने वाले हैं। सपोर्ट, दीवार के सपोर्ट में मैंने इसे रखा है, नहीं तो ये गिर जाएगा। बहुत बड़ा हो चुका है ये छोटे कंटेनर में। इसे आप कटिंग से बहुत ही ईजिली ग्रो कर सकते हैं। देख सकते हैं ये प्लांट कटिंग से तैयार है। तो इसकी छोटी छोटी कटिंग लेकर आप अच्छी सैंडी सॉइल में ग्रो करेंगे तो काफ़ी सारे सूट्स उस कटिंग से आने लगते हैं। बाद में आप इस सूट को इसकी कटिंग से निकाल कर दूसरे प्लांट में भी ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। इसके अलावा ये है बेबी रबर प्लांट, इसकी भी कटिंग आपको कहीं पर मिले तो आप ग्रो करिएगा। मुझे छोटी सी कटिंग मिल गया था, देख सकते हैं एक पत्ता उसमें था, अब देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ग्रो हो चुका है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये फर्न। ये प्लांट भी अगर आपको कहीं पर दिखे तो आप इसके बेबी प्लांट सेपरेट करके ला सकते हैं। बहुत ही फास्ट ग्रोइंग ये प्लांट होता है। एक प्लांट भी लेकर आएंगे और उसकी अच्छे से केयर कर लेंगे तो कुछ ही दिनों में पूरा कंटेनर आपका भर जाएगा। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये आइरिसिन। वैसे तो ये मेरे पास एक ही कलर में है, मुझे दूसरा कलर इसका कहीं पर दिखा भी नहीं है। इसके अलावा ये पार्क वगैरह में लगे हुए होते हैं, अगर आपके एरिया में लगे हुए हों तो आप इसकी कटिंग लेकर आ सकते हैं। बहुत ही ईजिली ये कटिंग से ग्रो हो जाता है। इस तरह की आप कटिंग हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। ये लीफ नोट के नीचे से हार्वेस्ट करें, मिट्टी में दबाएं, सैंडी सॉइल में दबाएंगे तो अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और देख सकते हैं फाइकस की कुछ कटिंग मैंने ग्रो किया था, लगभग चार कटिंग ग्रो किया था, चारों ही ग्रो हो चुकी हैं और अभी इनमें काफ़ी अच्छी ग्रोथ स्टार्ट हो गई है।
इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये ड्रैगन फ्रूट। ये प्लांट आपको कहीं पर भी दिखे तो आप इसकी कटिंग ज़रूर लेकर आइएगा। नर्सरी में परचेज़ करते हैं तो काफ़ी महंगा मिलता है, कुछ नर्सरीज में तो ये हंड्रेड रुपीज़ में मिल भी जाता है, ज़्यादातर नर्सरीज में ये टू हंड्रेड रुपीज़ में ही मिलता है। तो इसे कटिंग से ग्रो करने के लिए आप इसे इस एरिया से हार्वेस्ट करिए। इसके अलावा बीज से भी आप इस तरह से कट करेंगे और एक से दो दिन के लिए ड्राई होने के लिए शेडी एरिया में रख देंगे तो भी ये ग्रो हो जाएगा। ग्रो लेकिन सैंडी सॉइल में ही करें, उसमें ही अच्छा रिजल्ट इसका देखने को मिलता है। और देख सकते हैं ये अपराजिता के सीड अब हार्वेस्टिंग के लिए तैयार हो चुके हैं। देख सकते हैं काफ़ी सारी ड्रैगन फ्रूट प्लांट की मैंने कटिंग अलग-अलग जगहों पर लगाया है, तो ये बहुत ही ईजिली ग्रो हो जाता है। इस लिस्ट में अगला प्लांट है ये रिबन ग्रास। वैसे इसका एक दूसरा नाम भी है, वो फ़िलहाल मुझे याद नहीं आ रहा है। तो ये प्लांट भी पार्क वगैरह में आपने देखा होगा, इसमें छोटे-छोटे से फ्लावर आते हैं। फ्लावर बहुत ही कॉमन होते हैं, इनके भी रूट से नए-नए बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। तो ये प्लांट अगर आपको कहीं पर दिखे तो आप इसके बेबी प्लांट को हार्वेस्ट करके ला सकते हैं। इसलिए इसमें अगला प्लांट है ये हड़जोड़ का प्लांट। ये भी बहुत ही ईजिली कटिंग से ग्रो हो जाता है। काफ़ी सारी कटिंग मैंने ग्रो किया है, तो किसी भी सीज़न में आप इसकी कटिंग ग्रो कर सकते हैं। ये एक मेडिसिनल प्लांट होता है, तो ऐसे प्लांट आपको अपने गार्डन में ज़रूर ऐड करने चाहिए। हैंगिंग बास्केट में भी आप इसे ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी सारे गार्डनिंग गार्डनिंग चैनल पर आपको ये प्लांट मिल जाएगा और उसी को देखते हुए मैंने भी इसे अपने गार्डन में ऐड किया था कटिंग के ज़रिए। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और नए साल पर घूमने की सोच रहे हैं तो इन प्लांट के आप नाम लिख लीजिएगा और इस पर मैंने चार वीडियो पहले से अपलोड किए हैं तो वो भी आप देख सकते हैं और उनके नाम भी लिख सकते हैं। ये प्लांट आपको कहीं पर भी दिखे तो आप इनकी कटिंग या फिर सीड हार्वेस्ट करके लाइएगा, या फिर रूट से जो डिवाइड होते हैं प्लांट उन, उनको भी आप डिवाइड करके ला सकते हैं अगर आपको इनकी, इन्हें लाने की परमिशन मिले। तो I hope कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी गार्डनिंग।